नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को समय समय पर शिक्षक भर्ती के बारे में अपडेट मिलती रही है। तो दोस्तों, उसी क्रम में ये वीडियो जिसके बारे में आप दो तीन दिनों से पूछ रहे थे कि सर इसके बारे में एक वीडियो बनाइए और बताइए कि क्या ये भर्ती कैंसिल हो सकती है या रद्द हो सकती है। तो दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आगे बढ़ने से पहले जो नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा या इस भर्ती से संबंधित कोई अपडेट होगी तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, ये भर्ती शुरू से ही विवादित रही है। जैसे ही इसका रिजल्ट आया है उसके बाद से लगातार अनियमितता की खबर उजागर होती रही है। जब विद्यार्थियों ने अपनी कॉपी निकलवाई तो कई ऐसे विद्यार्थी थे जिनके नंबर 20 थे, उनके 122 निकले, जिनके दो नंबर थे उनको नियुक्ति पत्र मिल गया। ऐसी एक आध खबरें, एक आध जैसे विद्यार्थी होते हैं उनका तो माना जा सकता है कोई मानवीय चूक हो गई या जल्दबाजी से ऐसा हो गया होगा, कोडिंग डिकोडिंग में अंतर रह गया होगा। लेकिन ये सुनने में आया कि ऐसा एक दो केस नहीं है, बहुत सारे केस हैं। और दूसरी बात ये है कि ऐसा भी चर्चा है कि लगभग 10 से पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों का चयन इस तरीके से किया गया है या गड़बड़ी की गई है। सुनने में आ रहा है कि अगर वाकई रिजल्ट आता तो इकतालीस हज़ार विद्यार्थी पास नहीं हो पाते, मुश्किल से तीस हज़ार या अट्ठाईस हज़ार विद्यार्थी ही पास हो पाते। लगभग दस या बारह हज़ार विद्यार्थियों में गड़बड़ी की गई है। और सरकार ने इसके बारे में अपने सोर्सों के द्वारा पता लगाया है और इंटरनल अपनी एक जांच पहले ही करवा ली थी सरकार ने, जिससे ये मालूम चला था कि हाँ कुछ गड़बड़ी हुई है। तभी प्राथमिक दृष्टि से व्यापक पैमाने पर शासन ने कठोर कदम उठाए हैं और कुछ लोगों को हटाया है, ट्रांसफ़र किया है या निलंबित किया है। आप लोगों ने ये देखा होगा कि जो सुत्ता सिंह हैं, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी, उनको निलंबित कर दिया गया है। संजय सिन्हा से सचिव बेसिक शिक्षा परिषद का चार्ज छीन लिया गया है। रजिस्ट्रार जीवेंद्र सिंह एरी भी हटा दिए गए हैं और अनिल भूषण चतुर्वेदी बने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी और अजय कुमार को रजिस्ट्रार बनाया गया है, रूबी सिंह को बनाया गया है सचिव बेसिक शिक्षा परिषद का। और दोस्तों, इस पूरे मामले की अब जो है अधिकृत जांच करेंगे प्रमुख सचिव गन्ना। तो दोस्तों, ये कमेटी बनाई गई है प्रमुख सचिव के द्वारा कि इस मामले की व्यापक धांधली की जांच की जाए। तो दोस्तों, गड़बड़ी तो हुई है, अब इसके बारे में आगे पता चलेगा, उसके बाद में कोर्ट निर्णय लेगा। अगर कुछ ज़्यादा इस तरीके के मामले और आते हैं तो इसमें हाई कोर्ट भी एक कड़ा डिसीजन ले सकता है और ये भर्ती लटक सकती है दोस्तों।
क्योंकि इसमें जो है विद्यार्थियों की कोई गलती नहीं है, इसमें शासन की भी गलती है और जो अधिकारी हैं उनकी भी गलती है। जल्दबाजी में हो या जैसा भी हो दोस्तों, इसमें गड़बड़ी हुई है, ऐसा सुनने में आ रहा है। और ये शासन को भी ये बात मालूम हो चुकी है कि यहाँ इस भर्ती में व्यापक गड़बड़ी परीक्षा नियामक प्राधिकारी के द्वारा की गई है। तो दोस्तों देखते हैं अब आगे क्या होता है। आप लोगों ने एक वीडियो भी देखा होगा जिसमें ये दिखाया गया है कि कुछ जैसे ही निर्णय आया या परीक्षा नियामक प्राधिकारी को अंदेशा हुआ <clears throat> कि इनको हटाया जाएगा या सीबीआई जांच भी हो सकती है या कोई और बड़ी जांच हो सकती है, तो कापियां भी जलने की सूचना प्राप्त हुई है। हालांकि एक वो अलग बात है कि वो कापियां जलाई गई हैं या कापियों की फ़ोटोकॉपी जलाई गई है, क्योंकि जब आवेदन मांगे जा रहे हैं कापी को चेक करने के लिए तो इतनी जल्दी कापियां तो नहीं जलाई जा सकती हैं। अगर वाकई जलाई गई हैं तो ये एक बहुत बड़ी बात है, तब तो ये माना जाएगा कि बिल्कुल पक्का इसमें धांधली हुई है। और अगर फ़ोटो कापियाँ फ़ोटो कापी भी जलाई गई हैं तो इसकी जांच होनी चाहिए। तो दोस्तों जांच के बाद में मालूम चलेगा और ये जांच की जो हो रही है ये किसी और भी बड़े बड़ी संस्था के द्वारा करवाया करवाया जाना चाहिए। खैर तो दोस्तों विद्यार्थियों का जो समूह है, जो विद्यार्थी हैं काफ़ी आक्रोशित हैं, आंदोलन बढ़ रहा है धीरे धीरे और अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। आप लोग खुद समझदार हैं, ये मैं नहीं कहूँगा कि ये भर्ती रद्द होगी कि क्या होगी, ये समय बताएगा। लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि इसमें पर्याप्त साक्ष्य मिल रहे हैं विसंगतियों के और धांधली के भी। इसको धांधली भी कहा जाएगा, क्योंकि अगर दो चार केस होते तब ये माना जा सकता है कि कोई मानवीय भूल हो सकती है, लेकिन इतनी बड़ी जो गड़बड़ी हो रही है तो इसका तो मतलब है कि धांधली अवश्य कुछ न कुछ तो हुई है। तो ठीक है दोस्तों, ये आज का वीडियो है और अब आगे देखते हैं कि क्या हो सकता है। तो ठीक है दोस्तों, जैसा भी कुछ होगा तो उसके बारे में आप लोगों को अपडेट मिलेगी। इसी तरीके के अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। ये वो वीडियो है जिसमें काफ़ी जलाई, आप लोगों ने भी देखा होगा इस वीडियो को, व्हाट्सएप पे आजकल वायरल हो रहा है, जिसमें ये कापियाँ जलाई जा रही हैं। और ये कापी एक दो विद्यार्थियों की नहीं है, यहाँ पर कम से कम जो है 20 से 25 विद्यार्थी हैं ऐसे जो ये कापियों को लिए हुए हैं और कई सारी कापियाँ हैं और इसमें आवेदन भी हैं उन लोगों के।
हम लोग कोई दिक्कत नहीं।
दोस्तों।
आओ ये इसको वायरल इसको वायरल करो कि ये प्रूफ न जाते जाते नष्ट करके जा रहे हैं। चलो।
इसको भी दिखा दो उसको भी दिखा
चलो। नहीं यही वीडियो बनाओ बनाओ वीडियो बनाओ। मिली एप्लीकेशन को भी
एप्लीकेशन को भी जलाया गया है। देखो किसी सिग्नेचर हुआ होगा।
अभी किसी को कॉपी नहीं मिली एप्लीकेशन जला दो।
और देखो और देखो और देखो।
दिखा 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 भैया दिखा। यहाँ पे सारे बाद में दिखाई देंगे शॉर्ट सर्किट से कापियाँ।
दिखाई देंगे भाई। उनका ये कहीं काफी जज की कोनो पूछा नहीं है। सर्किट से ले लो।
सीपीएम कहाँ है?
तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों ने देखा है कि वहाँ पर कुछ परीक्षा नियामक कार्यालय के कर्मचारी भी हैं और उन्होंने कुछ जवाब नहीं दिया है। जब विद्यार्थियों ने कहा कि कापियाँ क्यों जलाई जा रही हैं, तो उन्होंने ये भी नहीं कहा कि ये फ़ोटो कापियाँ हैं या कोई अन्य प्रपत्र हैं, वो खामोश खड़े हैं। तो।